अगर आपका जवाब है ये चीता? नो, absolutely, you're wrong वेल, तुनिया का fastest animal है एक चीटी Can you believe it? रब, ये छोटी सी मुंगी चीता से भी fast नहीं दी fastest है, वो कैसे? वेल, मैं हो ना, आगे बताऊंगा आपको इस वीडियो में और इसी के, जिसमें अगर तुम गल्ती से भी गिर गए ना तो तुम खतम, game over, खलास तुम पूरे के पूरे पत्थर के बन जाओगे हाँ, सिर्फ इसे चूते ही पत्थर के बन जाओगे लेकिन ये चादू आखिर होता कैसे है? वेल, इतनी भी का जल्दी है, आगे बताऊंगा ना बट उससे पहले ये भी देखो नहीं, ये कोई picture नहीं चल रही है बलकि ये तो एक shopping center है हाँ जी, जो चाहिए उस पर हाथ रखो और तुमारे घर पे वो सीधा हाज़र वेल, ऐसा भी होता है कि अब बिलकुल होता है ये सबी जानने के लिए लेट उस गेट साड़र विद आ फैक नमबर वान विर्चुल शॉपिंग सेंटर नहीं नहीं, ये कोई खाने की advertisement वाली billboard नहीं है, बलकि ये तो दुनिया का first virtual departmental store है जी हाँ, ये एक digital दुकान है जो कि Seoul, South Korea के subway में बनी हुई है, इसे टेस्ट को HomePlus नाम के company ने शुरू किया क्योंकि उनका मानना है कि लोग अलग से mall में जाके grocery shopping में time की waste करें जब वो लोग normal traveling के time पे train का wait करते वक्त, इन virtual digital boats पे उनकी चीजों का order replace कर सकते हैं, पिल पे करके address देके अपना समान सीधा घर पे deliver करवा सकते हैं वाउ, what a futuristic idea, right? फिलाल तो इस virtual store में कुछ 500 ही products है, पर इनका क्याना है कि future में ये लोग और भी products बढ़ा देंगे कैसे computers और technology से अपना काम easy करवाना, what an idea Korean बाबुजी, number two farmer to lawyer अब हलो, क्या अपने किसान को खेती छोड़के court में लड़ाई करते हुए medical company के साथ, वो भी as a lawyer कभी देखा है, नहीं न, तो मिलो इन से, इनका नाम है Wong, जिन्होंने 16 years law की पढ़ाई की, बसे क्यों हा, नाम की chemical company को sue करने के लिए, well, क्योंकि इस chemical company ने अपना साना chemical waste और जितना भी कूड़ा कच्रा था न, सभी इनके farmlands पर छोड़ दिया था, रब इसके वजए से इन बेचारों की जमीन बरबाद हो गई थी, और इनको नुकसान भी बहुत हुआ था, तो बस इन चिच्चा का दिमाग घुमा और इन्होंने ठान ली कि इस company को सबक सिखा के रहूंगा मैं, और फिर क्या था, एक bookstore वाले को भुट्टा देके पैसों के बदले किताब पढ़ पढ़के इन्होंने law सीखा और तु मानोगे नहीं बलकि इस चिच्चा नेक लॉयर बनके कोट में ये केस जीता आखिरकार, और फिर company वालों को compensation के तौर पे 119,000 तॉलर्स यानकी कोछ 88 लाक रुपीज भरना पड़ा उनको अब यारो, इबे पे तो कहीं चीज़े बिक्ती है, आपने देखा ही होगा जैसे कार, घर, इंसान, जानवर और यहां तक की देश भी और क्या कभी आपने सोचा है कि इबे पे सबसे पहली ऐसी क्या चीज़ थी जो बेची गई थी, कैस करो नहीं कर पाए न, इबे पे सबसे पहले एक ब्रोकन लेजर पॉइंटर बेची गई थी पिलकुल यार, 1995 में पियर्स नाम के एक बंदे ने ये लेजर पैन इबे की लिस्ट पे बेची थी और मार्क फ्रेजर ने इस लेजर को कुछ 14.83 डॉलर्स याने की लगबग 1000 रुपे में खरीदा था पर मज़गी बात तो यह है कि जब मार्क को डिलिवरी मिली और ये लेजर तूटी मिली तब उन्होंने पियर को कॉल किया ये पूछने के लिए कि ये पहले से ही तूटी थी या शिप्मेंट में तूट गई और अब आप सोचो क्या आंसर मिला होगा बंदे को उन्होंने कहा कि भाई मैं तो तूटी हुई ही लेजर सी बेचता हूँ तुमें नहीं खरीद नी थी क्या अंड देन बेचारे की बोलती बंदो गई अगर हैरी पॉर्टर का ये पांट देखके आपने भी इस लड़की को 15-16 साल की निभी समझा तो बॉस आपकी आखोंने भी मेरी आखों की इतिरा आपको धोका दिया है येस, ये कोई निभी नहीं बलकि 45 येर्स की औरत है जब हॉलिवूट की इस आक्टरेश शर्ली हेंडरसन को फेमस मुवी हारी पॉर्टर अन दी चेंबर ओफ सीक्वेट्स में कास्ट किया गया था वो 45 येर्स की थी लेकिन उनकी एक्सेलेंट मेक अप और आट्टी स्किल्स की वजए से वो एक छोटी बच्ची जैसी लग रही थी और वा इससे दो बस हमें एक किसी इक मिलती है भी न किसी भी लडगी को मिलो जिसने मेक अप डाला हो बच के रहना रे बबाबा अब आगे बने से पहले फ्रेंट्स कि आप स्टॉक मार्केट में नए हो जो इन्वेस्मेंट ये ट्रेडिंग के लिए सही एडवाइस दे सके स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए सबसे पहले आपके पास एक डीमाट अकाउंट होना चाहिए आप मोदीला लुस्वाल पर अपना एकाउंट खोलते हो आपको एक वेलकम बास्केट दिया जाएगा वर्थ रूपीस 25,000 इसमें आप उनके AI-based टूल्स भी उसकर पाएंगे साथ मैं आपको 3000 के डिसकाउंट कूपिन्स एड रूपीस 1000 ब्रोकरेज का कैश बैक भी मिलेगा देर किस बात की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है लिंक क्लिक करें अपना नाम, फोन नमबर और सिटी डाले अगर मैं आपको कहूँ कि इस लेक में जो भी जिन्दा या मुर्दा गिरता है वो सीधा पत्थर में बदल जाता है या फिर ममीफाय हो जाता है वेल, आप सुनकर काफी डर गए होगे बट डरना भी चाहिए क्योंकि आफरिका के चंगलों में सिटुएट इस लेक का नाम है नेट्रोन लेक और इसको ये नाम इसके पारी में मौझूद मिनरल्स या फिर कहो तो एक टाइप के सॉल्ट इसका नाम है नेट्रोन के कारण मिला है देखो, बेसिकली ये लेक एक होट स्प्रिंग है विथ हाई अमाउंट और सॉल्ट अब यारो इस दुनिया में कुछ ऐसी वी लड़किया है जो नॉर्मल इंसान से 10 गुना ज्यादे कलर्स देख सकती है जैसे कि ये क्या, समझ नहीं आया? तो बात ऐसी है ना, हाली में ये डिस्कवर हुआ है कि दुनिया में 2% लड़कियां ऐसी होती है जिनने नॉर्मल इंसान से ज्यादा कलर्स दिखाई देती है क्योंकि इनमें एक म्यूटेशन होता है जिसकी वजए से इनके आँखों में एक्स्ट्रा रिसेप्टर्स और तीन के जगे चार कोन सेल्स होते है और इसी रिये ये लड़कियां कुछ 100 मिलियन ज्यादा कलर्स देख सकती है और उनमें आसानी से डिफ्रेंशियेट कर पाती है वेल रब तुम्हें नीचे बताओ यार तुमारी वाली भी ऐसा कर सकती है क्या नमब सेवन आदमी और उसके स्वेटर्स ये देखो ये देखो और ये भी देखो इसे कहते हैं ओजी वाला ट्रैवलिंग फ्रीक या हमारे स्टाइल में कहा जाए तो चिच्चा के मेंटोस जिंदकों वैसे इन चाचा का नाम है सैम बर्सकी जोकि 43 येर्स के बैल्टीमोर में रहने वाले एक आम इंसान है पर इनके शौप कुछ ऐसे है कि ये जहाँ पर भी ट्रैवल करने जाते हैं वाहां की फेमस जिगा का स्वेटर बनाते हैं और वो स्वेटर पहन के फोटू कीचाते हैं और ऐसा करते करते आज इन चिच्चा के पास कुछ 140 ऐसी ही लैंसकेप्स वाली स्वेटर ही है इनका तो ये भी कहना है कि इनके लिए घूमना और स्वेटर बनाना को उस हैंडिन है इस्तानबुल के सडकों पे पाए गए हैं ये छोटे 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 विन टर्बाइन्स जो मजाग के लिए नहीं रखे गए हैं बलकि सची में इलेक्टरिसिटी प्रड्यूस करते हैं ये एक टर्किश कंपनी डेवेसी टेक के द्वारा इन्वेंट किया गया विन टर्बाइन है जोकि गाड़ियों के चलने से और आने वाली विन्ड एनरजी को इलेक्टरिक एनरजी में कंपनी प्रड़र करते हैं और उस्की लिए इनको generally हैवे में सेट किया जाता है और तो और इन टर्बाइन्स में एसे sensors भी connected होते हैं जो वहाँ पर आने वाले अर्थकुएक का भी पता लगा लेते हैं प्रिलियंट राइट दो प्रॉब्लम्स एक सलूशन और वो भी एकदम प्राक्टिकल फिलाल तो ये इस्तानबुल में ही प्लांटिर है पर जल्द ही पूरे दुनिया में भी आ जाएगा अब हलोग इन फ्रूट्स को ये प्रोटेक्शन वाली केज नाच्रली ही मिलती है जो देखके चाइना वालों का ये मानना है कि there is life after death देखो मैं समझाता हूँ कैसे ये चाइना का special चाइनीज लांटिन प्लांट है जिसको white cherry या फिर skeleton flower के नाम से भी जाना जाता है maturity के साथ इस प्लांट पे सुंदर bright orange flowers आते हैं जो धीरे धीरे transform होके एक red papery color लेके आते हैं और जब तक winter आता है फ्लावर्स का covering छड़ जाता है और सिर्फ उनका skeleton रह जाता है लेकिन जैसे सब को पता है कि fruit flower से ही होता है बस फिर जैसे ही fruit उखता है वो इस protective skeleton के अंदर by default उखता है और इसलिए हमारे चीनी भाईयों का ये मानना है कि मौत के बाद भी सिंदेकी होती है number 10 cuddle death now I doubt तुमेंसे किसी को भी पता होगा कि मदुमक्खिया अपनी महरानी को ऐसे हग करके sweet and cuddly मौत के घाट उतार देती है हाँ भाई फेक नहीं रहाओ इस process को cuddle death बोलते है जब भी कोई queen भी बुड़िया बिमार हो जाती है और इसे replace करने के लिए एक new queen को तैयार किया जाता है तब 20 का एक जोर्ण जने super seizure बोला जाता है वो अपने queen को बड़े ही प्यार से cuddle करके मार डालते है पर कैसे वो ऐसे कि जब ये करल करते हैं ये इतनी heat पैदा करते हैं कि बेचारी queen कर्मी और suffocation के मारे वहीं पर दम घुटके मर जाती है और फिर क्या गेम ओवर फिनिस अब से ना road accidents नहीं होंगे कैसे ये देखो कुछ ऐसे ये Samsung Electronics, Argentina और partners Leo Burnett के द्वारा बनाया गया एक ट्रक है जिसमें पीछे TV screens लगे हैं पर TV screens अचिड़ नहीं बोलना क्या चाहते हो भाई? यही सोच रहे हो न? तो वेल, बोलना मैं ये चाहता हूँ कि जो Samsung के TV फिट किये गए हैं ट्रक्स पे न एक कैमरा से connected होते हैं जो ट्रक के सामने लगा होता है और इसके वजए से ट्रक के सामने से आती vehicles या फिर ट्रक के आगे मौजूद vehicles ट्रक के पीछे से आते हुए vehicles को clearly दिख जाते हैं और इससे overtake करने वाले driver को ये पता चल जाता है कि कब करना है overtake नाइस राइट पर फिलाल इसे smart ट्रक से वॉल्वो ट्रक अर्जेंटीना और हेलविटी का ऐसे जैसे leading truck manufacturing companies में ही use किया जा रहा है अब हलोग आ गए must point पे गौल से देखिए इस क्रानी को जैसे मैंने आपको इंट्रो में कहा था ये दुनिया का सबसे fastest animal है अब I know तुमेंसे कोई ग्यान ही ये बोलेगा कि चीता सबसे fastest है तो well मैंने कब भागने के मामले में बोला मैंने तो खाने के मामले में बोला था ये vampire and sylphosip tropics of Africa, Australia और Asia में ही पाये जाते हैं जो proof करने के लिए एक video बनाए गई थी जहां videographer को literally उसका video 4,80,000 frames per second पर चलाना पड़ा bite के shot को record करने के लिए और इससे आप ही सोच लो ये कितनी जल्दी अपना खाना ये किसी और का भी खाना खतम कर सकते हैं बाई चीता भले ही जल्दी भाग लेता हो पर इस छोटू से vampire को खाने में कोई नहीं हरा सकता है promise and friends क्यों इन धमाकेदार facts ने आपको हिला के रख दिया कि नहीं अब आपका ज्यान बढ़ गया है तो मेरे एक सवाल का जवाब दे के बताओ well अगर आंसर आपको पता हो तो नीचे comment करो comment section में और अगर आपका जवाब सही होगा तो आपको मिलेगा मेरी तरफ से एक heart अगर वीडियो पसंद आई friends तो एक like ठोकना जरूर और subscribe करके रखना क्योंकि ये वीडियो ऐसी आपकी ग्यान आगे भी बढ़ाते रहने वाले हैं हर दिन का एक वीडियो आपको बहुत ज्यादा knowledge देगा और हाँ subscribe करते ही notification bell on करना मत बूलना see you in another one till then stay curious keep learning and keep growing जाए हें